तो स्टार्ट करते हैं रिएजेंट। तो देखो रिएजेंट क्या होता है, मैंने पहले ही बता दिया था कि the species which attack the substrate, ठीक है, सबस्ट्रेट एक स्पीसीज है, कार्बन कंटेनिंग स्पीसीज है, जिस पर अटैक करता है रिएजेंट, ठीक है। The reagent may be positively और नेगेटिवली चार्ज और न्यूट्रल। जो रिएजेंट हो सकता है वो पॉजिटिवली चार्ज भी हो सकता है, नेगेटिवली चार्ज भी हो सकता है और वो न्यूट्रल भी हो सकता है। एग्जाम्पल यहाँ पर मैंने दिए, ठीक है, यहाँ पर हाइड्रोक्साइड आयन दे रखा है ओ एच माइनस और यहाँ पर दे रखा है एन ओ टू पॉजिटिव, ठीक है, ये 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 है इलेक्ट्रोफाइल, ये है न्यूक्लियोफाइल, ठीक है, और ये भी न्यूक्लियोफाइल होता है, ये भी न्यूक्लियोफाइल होता है, पर इसको पहचानेंगे कैसे ये न्यूक्लियोफाइल है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर तो नेगेटिव दिख रहा है, तो जिस पर नेगेटिव होता है वो तो क्या होता है, न्यूक्लियोफाइल होता है, जिस पर पॉजिटिव होता है वो इलेक्ट्रोफाइल होता है। यहाँ पर साफ साफ आपको चार्ज देख के आइडेंटिफाई कर सकते हो, पर जिस पर चार्ज नहीं होता है, ठीक है, उसको कैसे आइडेंटिफाई करेंगे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो देखो टाइप्स ऑफ रिएजेंट, देखो ये मैंने अपने लैंग्वेज में बना रखी है थ्योरी, आप चाहो तो इसको मॉडिफाई कर सकते हो, ठीक है, पर ये बहुत सिंपल टाइप में है। तो देखो इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट, तो इलेक्ट्रोफिलिक का मतलब क्या होता है पता है? इलेक्ट्रोफिलिक का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रॉन लविंग। देखो यहाँ से वर्ड आ रहा है, कंफ्यूज मत होना, इलेक्ट्रॉन लविंग। इलेक्ट्रॉन पर कैसा चार्ज होता है आपको पता है, नेगेटिव चार्ज होता है। इलेक्ट्रॉन लविंग मतलब इलेक्ट्रॉन का दोस्त, तो उस पर क्या होगा, सिंपल बात है, पॉजिटिव चार्ज होगा। तो इलेक्ट्रोफाइल जो होंगे वो पॉजिटिवली चार्ज होंगे, ठीक है, नंबर एक। और दूसरी बात यह है कि इलेक्ट्रोफाइल ज़रूरी नहीं है कि पॉजिटिव चार्ज होंगे, वो न्यूट्रल भी हो सकते हैं, ठीक है, पर उनमें इलेक्ट्रॉन की कमी होगी, मतलब they are electron deficient species. अब इस डिस्कस करेंगे इसको भी, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखो कि इलेक्ट्रोफाइल मतलब कि इलेक्ट्रॉन लविंग तो है, पर उसको हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज, सिंपल सा। इलेक्ट्रॉन अगर पॉजिटिव चार्ज है इलेक्ट्रोफाइल पर तो पॉजिटिव चार्ज तभी आता है जब उस पर इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, ठीक है। अगर वो न्यूट्रल है तो हो सकता है फिर भी इसमें इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो फिर भी इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, इलेक्ट्रोफाइल बोल सकते हैं। तो याद रखो कि इलेक्ट्रोफाइल को पॉजिटिव चार्ज देखते ही पहचानना बहुत सरल है, ठीक है। जब न्यूट्रल होता है तो उसको आइडेंटिफाई करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, वो हम लोग सीखेंगे भी। तो इलेक्ट्रोफाइल यहाँ पर सेम मैंने थ्योरी लिखी है, reagent which can accept electron is called electrophiles. आपको मैंने बता दिया ना कि इनमें इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। अगर इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है तो सिंपल बात है भाई, ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेंगे ना स्टेबल बनने के लिए, ठीक है, बॉन्ड फॉर्मेशन के लिए। तो इलेक्ट्रोफाइल क्या होते हैं, reagent which can accept electron is called electrophiles, सही है। अब यहाँ पर लिखा हुआ है the name electrophilic means electron loving, जो मैंने ऊपर बता दिया। It indicate that the attack the region of high electron density, ठीक है। अब ये इलेक्ट्रॉन लविंग है ना, तो ये मतलब कि ये वो, क्योंकि इन पर इलेक्ट्रॉन कम है, तो ये इलेक्ट्रॉन कम है तो ये उसी रीजन पर, उसी क्षेत्र पर अटैक करेंगे जहाँ पर इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होंगे, मतलब जहाँ पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी यानी घनत्व तो ज़्यादा होगा, ठीक है। They have six electron in their valence shell, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि सब में सिक्स होंगे, पर इनकी खासियत है कि इनके पास छः इलेक्ट्रॉन भी होते हैं। सिक्स इलेक्ट्रॉन, देखो सिक्स इलेक्ट्रॉन है तो सिंपल बात है कि ऑक्टेट से कितना इलेक्ट्रॉन कम है, दो इलेक्ट्रॉन कम है। <clears throat> अगर छः इलेक्ट्रॉन के पास है तो ऑक्टेट पूरा करने से कितने इलेक्ट्रॉन कम है, दो इलेक्ट्रॉन कम है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन कम है तो इलेक्ट्रोफाइल, ठीक है।
Hence they are also known as electron deficient species, क्योंकि इनके पास दो इलेक्ट्रॉन कम है, ठीक है, इनको इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज भी कहते हैं। इसको हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं ई पर पॉजिटिव लगा के, ठीक है, इलेक्ट्रोफाइल पॉजिटिव, ठीक है, ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब देखो टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रोफाइल, तो यहाँ पर देखो टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रोफाइल में बोला था ना पहले कि पॉजिटिव चार्ज भी हो सकता है इलेक्ट्रोफाइल पर और न्यूट्रल भी हो सकता है। तो ये पहचानना बहुत सिंपल है। देखो अगर पॉजिटिव चार्ज आया तो सिंपल बात भाई इनमें इलेक्ट्रॉन की कमी है, अगर इलेक्ट्रॉन की कमी है तो इनको तो देख के पहचान लेंगे कि ये इलेक्ट्रोफाइल है, ठीक है। अब न्यूट्रल वाला समझो, देखो ये आप एग्जाम्पल देख सकते हो, सब पर प्लस चार्ज है तो सबके सब क्या है, इलेक्ट्रोफाइल है, क्योंकि इनमें इलेक्ट्रॉन की कमी है तभी प्लस चार्ज आया होगा। प्लस चार्ज कब आता है Chemistry के अंदर, जब इसने इलेक्ट्रॉन डोनेट किए होते हैं। अगर ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे तो सिंपल बात है इनमें इलेक्ट्रॉन की कमी होगी। अगर मेरे पास सौ रुपये है, मैं किसको सौ रुपये दे रहा हूँ तो मेरे पास क्या होंगी, पैसे की कमी हो जाएगी, सिंपल है। तब मेरे ये तब मेरे पर क्या आएगा, प्लस चार्ज आएगा, ठीक है। तो इन पर प्लस चार्ज आया है, इसका मतलब ही ये है कि इनने इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रखे हैं किसी को, ठीक है, तब इन पर इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई है, hence they are positively charge electrophiles. अब देखो न्यूट्रल पहचाना थोड़ा सा डिफिकल्ट है। अब आप देख सकते हो इन पर किसी पर चार्ज नहीं है, ठीक है। यहाँ तो बहुत सिंपल था, चार्ज देख के हमने पहचान लिया कि ये पॉजिटिवली चार्ज इलेक्ट्रोफाइल है। अब देखो न्यूट्रल इलेक्ट्रोफाइल क्या होंगे, इनमें क्या होंगे, आपको चार्ज दिखेगा नहीं पर आपको पहचानना पड़ेगा, इलेक्ट्रॉन की कमी होती है इनमें। कैसे कमी होती है, देखो एल्युमिनियम याद रखो, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ एल्युमिनियम, आपको बताऊँगा ग्रुप थर्टीन का एलिमेंट है, ठीक है, एल्युमिनियम। उसके आउटर मोस्ट में कितने होते हैं, वैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, एल्युमिनियम के तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। तो पहचानना सिखा रहा हूँ। तो एल्युमिनियम को जो सेंट्रल एटम है उसके इलेक्ट्रॉन, इसके वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन मैंने यहाँ पर लिख दिए, ठीक है। अब कितने क्लोरीन है, तीन क्लोरीन है, इसके नंबर लिखेंगे, मतलब कितने क्लोरीन है, तीन, संख्या कितनी है, तीन, तो कुल मिला के कितने हो गए, छः इलेक्ट्रॉन हो गए ना। देखो छः इलेक्ट्रॉन हो गए, ऑक्टेट से दो इलेक्ट्रॉन कम है इसके पास, तो इसलिए ये इलेक्ट्रोफाइल है, ठीक है। सेम यहाँ पर देखो डाइक्लोरोकार्बिन, इसको पहचान, ये भी थोड़ा इंपॉर्टेंट है। तो देखो डाइक्लोरोकार्बिन को मैं इसको ऐसे बना सकता हूँ, ये है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर, इस एक बॉन्ड के अंदर दो इलेक्ट्रॉन, इस बॉन्ड के अंदर भी दो इलेक्ट्रॉन, तो हो गए चार पाँच छः, तो इसके बाद भी छः इलेक्ट्रॉन, इसके बाद भी छः इलेक्ट्रॉन। अब देखो सी ओ टू का क्या चक्कर है, सी ओ टू कैसे इलेक्ट्रोफाइल है, इसको पहचानते हैं एक बार। तो सी ओ टू में क्या होता है कि इसको मैं अगर ओपन करूँ तो ऐसा लिख सकता हूँ उसको मैं, ठीक है। तो ऑक्सीजन पर होता है डेल्टा नेगेटिव चार्ज, और इस ऑक्सीजन पर भी डेल्टा नेगेटिव चार्ज, तो इस पर क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा कार्बन पर, क्योंकि कार्बन पर प्लस चार्ज है तो इसलिए इलेक्ट्रोफाइल, ठीक है। Same F E C L three में क्या होता है, अब क्योंकि एफ ई जो है डी ब्लॉक का एलिमेंट है तो इसके बाद वैकेंट डी ऑर्बिटल होते हैं। अगर वैकेंट डी ऑर्बिटल होंगे तो सिंपल बात आप समझो भाई, अगर वैकेंट डी ऑर्बिटल होंगे तो वैकेंट डी ऑर्बिटल में ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकता है ना, ठीक है। सेम एस ओ थ्री का केस है, एस ओ थ्री को अगर ओपन करोगे तो ऐसे लिखोगे जैसे कार्बन डाइऑक्साइड को लिखा, एक मिनट, ऐसे तो इस पर भी नेगेटिव, इस पर भी नेगेटिव, इस पर भी नेगेटिव, एस पर पॉजिटिव आ जाएगा, ठीक है। सेम बी एफ थ्री देखो, जैसे ए एल सी एल थ्री है, उसी ग्रुप का, ग्रुप थर्टीन का पहला एलिमेंट क्या होता है, वो होता है बोरॉन। तो बोरॉन के आउटर मोस्ट यानी वैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन, ठीक है। और फ्लोरीन की संख्या कितनी, तीन, तो कुल मिला के छः इलेक्ट्रॉन हो गए। तो यह है इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज यानी न्यूट्रल इलेक्ट्रोफाइल्स, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं न्यूक्लियोफाइल क्या होते हैं। तो देखो न्यूक्लियोफिलिक रिएजेंट सेम इलेक्ट्रोफिलिक का जस्ट मैंने इसकी थ्योरी अपोजिट बनाई है। अगर आप इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट के बारे में आपने पढ़ लिया है तो उसका जस्ट अपोजिट बना रखा है मैंने इसको, ठीक है। Reagent which can donate electron is called nucleophilic reagent. देखो न्यूक्लियोफिलिक का मतलब क्या होता है मैं पहले बता देता हूँ, न्यूक्लियस लविंग, ठीक है। देखो वर्ड आ रहा है न्यूक्लियस लविंग, मतलब तो न्यूक्लियस पर कैसा चार्ज होगा, पॉजिटिव चार्ज होगा, सिंपल है, ठीक है। तो उसका लविंग मतलब उसका दोस्त, तो कैसा होगा, नेगेटिव चार्ज। जैसे इलेक्ट्रोफाइल में क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि इलेक्ट्रॉन लविंग, इलेक्ट्रॉन लविंग मतलब इलेक्ट्रॉन का दोस्त, इलेक्ट्रॉन का दोस्त तो सिंपल बात है, प्लस वाला होता है, ठीक है। न्यूक्लियोफाइल मतलब न्यूक्लियस, न्यूक्लियस पर प्लस चार्ज होता है तो उसका दोस्त क्या होगा, नेगेटिवली चार्ज, ठीक है। तो देखो अगर क्योंकि इन पर नेगेटिव चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज का मतलब कि इनमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा होती है, क्योंकि अगर इनमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा होगी तो भाई ये इलेक्ट्रॉन किसी को डोनेट कर सकते हैं। इलेक्ट्रोफाइल क्या करते थे, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करते थे, क्योंकि उनमें इलेक्ट्रॉन की कमी होती है। तो लिखा हुआ है reagent which can donate electron is called nucleophilic reagent. The name nucleus nucleophilic means nucleus loving, it indicate that they attack the region of low electron density, ठीक है। अब ये क्योंकि इनमें इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है तो वो वहाँ पर अटैक करेंगे जहाँ पर इलेक्ट्रॉन कम होते हैं, तो लो डेंसिटी जहाँ पर होती है, ठीक है, याद रखना। They have eight electrons, mostly क्या होंगे आपने देखा होगा कि ऑक्टेट इनका कंप्लीट होगा, ठीक है, एट इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अगर एट इलेक्ट्रॉन्स होते हैं तो सिंपल बात क्या करेंगे, अटैक कर सकते हैं किसी पर, ठीक है। और अगर एट इलेक्ट्रॉन होते हैं तो वो इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज होती है, ठीक है। न्यूक्लियोफाइल में, इलेक्ट्रोफाइल में क्या था, सिक्स इलेक्ट्रॉन थे, तो वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट था, ठीक है। तो जस्ट उसका अपोजिट है, इतना याद रखना। तो यहाँ पर भी दो टाइप के न्यूक्लियोफाइल हो सकते हैं, नेगेटिवली चार्ज, जिनमें आपको नेगेटिव चार्ज साफ साफ दिखेगा, तो इनको बहुत ईजिली हम लोग पहचान सकते हैं। जैसे इलेक्ट्रोफाइल में पॉजिटिव चार्ज दिखता है, ठीक है। अब यहाँ पर न्यूट्रल को पहचानना थोड़ा सा, थोड़ा सा मतलब हार्ड रहेगा इनकी तरह, इनके कंपेयर में, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, देखो एक चीज़ याद रखो, न्यूक्लियोफाइल वो होंगे जिनमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा होगी, जिनमें इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होंगे, इतना याद रखो बस। वो नेगेटिव अगर लगा है तो नेगेटिव का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, ठीक है। अगर लोन पेयर है तो भी ये न्यूक्लियोफाइल है, लोन पेयर का मतलब ये होता है कि इसके पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है तो ये अटैक कर सकता है, ठीक है। एन एच थ्री में नाइट्रोजन पर लोन पेयर होते हैं, आपको पता है। ऑक्सीजन यहाँ पर है, इस पर भी दो लोन पेयर है, यहाँ पर सेम ऑक्सीजन तो यहाँ पर भी दो लोन पेयर हैं, पर आपको पहचानना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो गया न्यूट्रल न्यूट्रल न्यूक्लियोफाइल्स और ये हो गया नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रोफाइल्स।